जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 3 अक्टूबर और 4 अक्टूबर 2022 के तुला राशि फल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे, किस तरह के परिवर्तन आपको अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेंगे, जानेंगे सब कुछ विस्तार से आपके जीवन से जुड़े हर एक क्षेत्र के बारे में। शिक्षा, स्वास्थ्य, करियर, नौकरी, दुकान, प्रेम जीवन, पारिवारिक जीवन, यानी हर एक चीज़ के बारे में हम यहाँ विस्तार से बात करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहती हैं। एक छोटा सा रिक्वेस्ट और है, हमारे दूसरे चैनल AapkiAstrologer को भी सब्सक्राइब कर लें। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा और वहाँ आपको अपनी राशि से रिलेटेड हर एक चीज़ें यानी हर एक जानकारी मिलती रहेगी। तो सबसे पहले इन दो दिनों के तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में जान लेते हैं। 3 अक्टूबर का दिन सोमवार का दिन है। शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि है, आठवां नवरात्र, पूर्व साढ़ा नक्षत्र रहेगा। शोभन नाम का योग बना हुआ है और चंद्रमा धनु राशि में विराजमान है सुबह तक। उसके बाद चंद्रमा आ जाएंगे मकर राशि में। सूर्य कन्या राशि हस्त नक्षत्र में बैठे हैं। इसके अलावा इस दिन रवि योग भी रहेगा और अभिजीत मुहूर्त होगा सुबह ग्यारह बजकर छियालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर चौंतीस मिनट तक। अब 4 अक्टूबर का दिन, तो ये मंगलवार का दिन है। शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि यानी नौवा नौवा आखिरी नवरात्र है। उत्तर साड़ा नक्षत्र रहेगा। अतिगण नाम का योग है सुबह ग्यारह बजकर बीस मिनट तक। उसके बाद सुकर्मा नाम का योग लग जाएगा। चंद्रमा मकर राशि में शनि के साथ युति कर रहे हैं। सूर्य कन्या राशि हस्त नक्षत्र में है, त्रिग्रह योग बना रहे हैं और रवि योग इस दिन भी बना हुआ है पूरे दिन। और अभिजीत मुहूर्त है सुबह ग्यारह बजकर छियालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर तैंतीस मिनट तक। तो ये हो गई हमारी ग्रहों की स्थिति। अब इसी के आधार पर हम जानेंगे कि ये जो दो दिन है ये आपके लिए कैसे रहेंगे। ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है और चंद्रमा की स्थिति धनु और मकर राशि में है और चंद्रमा दोनों ही दिन योग बना रहे हैं जो कि शनि के साथ योग बना रहे हैं। तो पहले चलिए 3 अक्टूबर के बारे में जान लेते हैं कि कैसा समय आज आपके लिए होने वाला है। स्वास्थ्य के लिहाज से आज बहुत शानदार समय रहेगा। आपका स्वास्थ्य बेहद अच्छा रहेगा और अच्छे स्वास्थ्य के चलते आपका मन हर एक काम काज में रहेगा, यानी पॉजिटिव ऊर्जा आपके अंदर रहेगी और इसी पॉजिटिविटी के साथ आप अपने दिन की शुरुआत बेहद अच्छे से करेंगे।
आज आपका कोई पुराना दोस्त आपसे मुलाकात करने आ सकता है, जो आपके मन को खुश कर देगा। साथ में आपके कामकाजी जीवन में किसी अनुभवी शख्स की सलाह आज बहुत अच्छी होने वाली है आपके लिए, यानी अच्छी साबित होने वाली है, क्योंकि आज उसकी सलाह से आप किसी ऐसे काम को करेंगे जिसमें आपको उपलब्धि नहीं मिल रही थी, जो हो नहीं पा रहा था, वो आज उनकी मदद से पूरा हो जाएगा। प्रभावशाली और महत्वपूर्ण लोगों से परिचय बढ़ेगा, सामाजिक गतिविधियों में जाने का मौका मिलेगा। जब भी आप ऐसी किसी चीज़ में जाते हैं, आप लोगों से अपना संपर्क बनाते हैं, परिचय बढ़ाते हैं, तो वो आपके रुतबे को भी बढ़ाता है, आपके अंदर समझ भी पैदा करता है, आपको अनुभव भी दिलाता है, क्योंकि लोगों की बातें, उनकी सोच, उससे आपको बेहद कुछ, यानी बहुत कुछ आपको सीखने को मिलता है। एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें इस दिन कि अपने साथी की ईमानदारी पर आपको शक नहीं करना है। अगर आपको शक करने की आदत है तो इस आदत को आपको छोड़ना होगा, वरना ये आपके लिए बड़ी भारी पड़ सकती है। आपके कार्यक्षेत्र में हालात आपके पक्ष में होंगे और इस दिन धन संपत्ति को लेकर भी स्थितियां ठीक होने वाली हैं। कहीं से अगर आपको पैसा मिलने वाला था तो वो प्राप्त हो जाएगा। अगर व्यापारियों की कोई डील रुकी हुई थी वो बन सकती है, या फिर आप बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे थे किसी डील को पाने के लिए तो वो आज आपको मिल सकती है। तो उसके लिए आज का दिन है। आज माँ दुर्गा का आशीर्वाद आपके ऊपर रहेगा। पारिवारिक स्थितियां बेहद अच्छी रहेंगी। शाम के समय आप अपने जीवन साथी के साथ बाहर, चाहे किसी धार्मिक स्थल पर जा सकते हैं, लेकिन बाहर जाने का प्लान ज़रूर कर सकते हैं। जीवन साथी का स्नेह भी आपको प्राप्त होगा और ये दिन कह सकते हैं आपकी आशाओं को पूरा करने वाला होगा, यानी जो आपने सोच के रखा उन चीज़ों को आज पूरा करने वाला होगा। जोशीले रहेंगे आप, जोशीले और काम करने को उत्सुक रहेंगे। हर परिस्थिति में आप चीज़ों को बड़े अच्छे से जांच लेते हैं, आ, क्या आपके लिए अच्छा है, क्या आपके लिए बुरा है, क्योंकि बैलेंस्ड करने वाली राशि है, तो इस तरह से की चीज़ों पर आप गौर ज़रूर करेंगे। इस दिन आ, आपके लिए दोपहर 12 बजे से 2 बजे तक का समय बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली होने वाला है। इस समय का उपयोग आप ज़रूर कर सकते हैं। आ, कुछ भी नई चीज़ों को पाने के लिए, इस तरह की चीज़ों करने के लिए अच्छा दिन रहेगा। और कुछ मीटिंग्स में भी जाने का मौका मिलेगा, वहाँ जाकर आप अपनी आ, कुछ चीज़ों को जानेंगे और ज़िम्मेदारियों को भी अच्छे से निभाएंगे। आप पूरी मेहनत करेंगे और उस पूरी मेहनत का जो रिज़ल्ट है वो भी आपको आने वाले समय में काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। अब ये आठवां नवरात्र है और इस दिन माँ गौरी की पूजा अर्चना की जाती है। कुछ जगहों पर या कुछ लोग अष्टमी पूजन भी करते हैं, कन्याओं को भोज कराते हैं, दान स्वरूप देते हैं। अगर आप करते हैं तो पूरी श्रद्धा के साथ 9 वर्ष से छोटी कन्याओं को पूरी श्रद्धा के साथ उनको प्रसाद दें और साथ में कुछ भेंट स्वरूप भी दें और माता का स्वरूप मानकर आशीर्वाद ज़रूर प्राप्त करें।
अब चार अक्टूबर के बारे में जानते हैं। चार अक्टूबर का दिन आपके लिए कैसा रहेगा? चंद्रमा मकर राशि में है, शनि के साथ युति कर रहे हैं। आपकी मेहनत, लगन और कार्यकुशलता को परखने के लिए आज कोई ऐसा काम दिया जा सकता है जिसे आपको तय सीमा में पूरा करना होगा। यानी जो आपके पास टाइम है उसी टाइम में आपको उसको पूरा करके दिखाना है, क्योंकि ये आपकी दक्षता जानने के लिए हो सकता है। और अगर आप ऐसा करते हैं तो आप एक नई उपलब्धि भी हासिल कर सकते हैं। चुनौती चाहे कैसी भी हो, लेकिन आप हर एक चुनौती का सामना बड़ी आसानी से कर सकते हैं। एक और चीज़ ध्यान रखें, आपके ऑफिस में ऐसे लोगों को पहचानें जो वाकई में आपके मित्र हैं, जो आपके काम को बिगाड़ना नहीं चाहते, क्योंकि ऐसे लोगों से आपको बचकर रहना होगा, संभल कर रहना होगा, ताकि वो आपकी प्रतिष्ठा पर आंच ना आने दें, क्योंकि ऐसी स्थितियां बन सकती हैं, तो थोड़ा ध्यान रखें। लेन देन करेंगे उसमें ठीक चीज़ें रहेंगी। व्यापार से जुड़े हुए हैं, वहाँ बाज़ार में आपकी साख बनी रहेगी। और जिन लोगों से आपने बीते समय में ऋण लिए थे उनको धन्यवाद देना ना भूलें और साथ में अपने कर्तव्य को बिल्कुल ना भूलें। ऋण बेशक आपने चुकता कर दिया हो, लेकिन फिर भी आपको ध्यान ज़रूर रखना चाहिए। आज आमदनी में वृद्धि होने का संकेत भी बना हुआ है। आमदनी में वृद्धि होती हुई भी दिखाई दे रही है। ये नवा दिन है। नौवा दिन जो माँ दुर्गा के नवरात्र चल रहे हैं उसका आखिरी दिन होता है। आज कन्या पूजन पूरे विधि विधान के साथ करें, माता को भोग लगाएं, छोटी कन्याओं को भोग लगाएं, प्रसाद खुद भी ग्रहण करें और उन्हें माता का स्वरूप मानकर उनसे आशीर्वाद ज़रूर प्राप्त करें। उनके आशीर्वाद से ये दिन आपके लिए बेहद अच्छा रहेगा। स्वास्थ्य भी आपका बेहद अच्छा रहेगा। तो ये जो दो दिन हैं, दोनों दिन आपके लिए अच्छे कहे जा सकते हैं, बिल्कुल बढ़िया रहने वाले हैं। आज आप दुर्गा चालीसा का दोनों ही दिन पाठ जरूर करें। दुर्गा चालीसा का पाठ करना आपके लिए अच्छा रहेगा। साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।